नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है इस नए वीडियो में दोस्तों। दोस्तों आज मैं class12 दोस्तों Biology का दोस्तों मोस्ट वीवीआई subjective question लाया हूँ दोस्तों। दोस्तों जो 2022 एग्जाम के लिए दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों। जो भी स्टूडेंट 2022 में एग्जाम में देंगे दोस्तों बिहार बोर्ड से दोस्तों, उसके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों। मैं दोस्तों Biology का जितना भी subjective question होगा दोस्तों आपको इस चैनल पर जरूर मिलेगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो आप लोग वीडियो को अंत तक जरूर देखिए दोस्तों। मैं गारंटी के साथ कहता हूं दोस्तों, मैं जितना भी प्रश्न बताऊंगा उससे बाहर तो नहीं पूछेगा, ये 100% गारंटी है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों फर्स्ट नंबर क्वेश्चन आपका कहता है दोस्तों, जैविक खाद के उपयोग से होने वाले दो लाभों को लिखिए। दोस्तों जैविक खाद के उपयोग से होने वाले दो लाभों को लिखिए। आप कॉपी कलम निकाल लीजिए और लिखते जाइए, ठीक है। जैविक खाद के उपयोग से होने वाले दो लाभों को लिखिए। तो दोस्तों आंसर आपको लिखना है, जैविक खाद के उपयोग से होने वाले दो लाभ इस प्रकार हैं, ठीक है। दोस्तों पहला लिखना है दोस्तों, यह मिट्टी के गुणवत्ता को बनाए रखने में मदद करता है। क्या लिखिएगा दोस्तों, यह मिट्टी के गुणवत्ता को बनाए रखने में मदद करता है। दूसरा लिखिएगा, यह प्राकृतिक एवं हानि रहित है, ठीक है, यह प्राकृतिक एवं हानि रहित है। आपको दोस्तों क्वेश्चन पूछेगा जैविक खाद के उपयोग से होने वाले दो लाभों को लिखिए, तो आप इस तरह लिखिएगा, जैविक खाद के उपयोग से होने वाले दो लाभ इस प्रकार हैं। फर्स्ट नंबर लिखिएगा, यह मिट्टी के गुणवत्ता को बनाए रखने में मदद करता है। दूसरा लिखिएगा, यह प्राकृतिक एवं हानि रहित है, ठीक है। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न देखते हैं, वीडियो को अंत तक जरूर देखिए दोस्तों, बहुत ही मजा आएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर आपका दूसरा कहता है दोस्तों, वीडियो को अंत तक बने रहिए। एक पारिस्थितिक तंत्र से आप क्या समझते हैं दोस्तों? मैं दोस्तों शॉर्ट वे में क्वेश्चन बनाया हूँ, ठीक है। तो दोस्तों आप लोगों को याद करने में तनिक भी दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। तो आप लोग क्वेश्चन को जरूर याद कीजिए एंड प्रश्न, ठीक है, क्वेश्चन एंड आंसर जरूर याद कीजिए आंसर, ठीक है। चलिए एक पारिस्थितिक तंत्र से आप क्या समझते हैं दोस्तों, तो आंसर इसका देखिए, पेड़ पौधे जीव जंतु तथा पर्यावरण के बीच पारस्परिक संबंध का अध्ययन करना ही पारिस्थितिक तंत्र कहलाता है, ठीक है दोस्तों। एक पारिस्थितिक तंत्र से आप क्या समझते हैं, पेड़ पौधे जीव जंतु तथा पर्यावरण के बीच पारस्परिक संबंधों का अध्ययन करना ही पारिस्थितिक तंत्र कहलाता है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ दोस्तों आप लोग वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, ठीक है। वीडियो को लाइक मत, लाइक करना मत भूलिए, ठीक है, वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। चलिए क्वेश्चन नंबर तीसरा आपका कहता है, कैंसर के दो लक्षणों को बताइए। दोस्तों कैंसर के दो लक्षणों को बताइए। दोस्तों आंसर में लिखना है आपको, कैंसर के दो लक्षण इस प्रकार है। पहला दोस्तों वजन में कमी, दूसरा है शरीर के किसी भाग का अत्यधिक वृद्धि।
ठीक है दोस्तों, वजन में कमी तथा शरीर के किसी भाग का अत्यधिक वृद्धि। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न आपका कहता है, वीडियो को छोड़िए नहीं, वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। क्वेश्चन नंबर चौथा है दोस्तों, सहलग्नता को परिभाषित करें। सहलग्नता को परिभाषित करें, तो इसका आंसर आपको लिखना है, गुणसूत्र के ऊपर उपस्थित वे जीन, गुणसूत्र के ऊपर उपस्थित वे जीन जो अर्धसूत्री विभाजन के समय एक दूसरे से बिना अलग हुए पीढ़ी दर पीढ़ी स्थानांतरण होते रहते हैं तो उसे सहलग्नता कहते हैं। ठीक है दोस्तों, जरूर याद कीजिए दोस्तों, याद करने में कंजूसी मत कीजिए, याद कीजिए दोस्तों फोर पार के। ठीक है, गुणसूत्र के ऊपर उपस्थित वे जीन जो अर्धसूत्री विभाजन के समय एक दूसरे से बिना अलग हुए पीढ़ी दर पीढ़ी स्थानांतरण होते रहते हैं उसे सहलग्नता कहते हैं। ठीक है, जरूर याद कीजिए दोस्तों, मैं आपके लिए दोस्तों बहुत ही मेहनत करता हूँ, प्लीज़ आप लोग भी मेहनत कीजिए, क्वेश्चन को याद जरूर कीजिए। ठीक है दोस्तों, मैं कितना इतना इजी भी मैं क्वेश्चन बनाता हूँ ताकि आप लोग याद कर सके। ठीक है, सहभोजिता को परिभाषित करें। ठीक है दोस्तों, सहभोजिता को परिभाषित करें दोस्तों, ये सभी क्वेश्चन 2011 के एग्जाम में दोस्तों जितना भी मैं क्वेश्चन अभी बनाया हूँ दोस्तों, ये 2011 के एग्जाम में पूछा गया दोस्तों। ठीक है, तो दोस्तों मैं सेट 2011 से एंड 2021 तक का दोस्तों मैं बताऊंगा, उससे तो बाहर नहीं पूछेगा। ठीक है, तो आप लोग जरूर याद कीजिए दोस्तों, ये 2011 का है। तो दोस्तों इसका आंसर है दोस्तों, ऐसी पारस्परिक क्रिया जिसमें एक जाति को लाभ होता है और दूसरी को ना लाभ होता है ना हानि, उसे सहभोजिता कहते हैं। ठीक है, ऐसी पारस्परिक क्रिया जिसमें एक जाति को लाभ होता है और दूसरी जाति को और दूसरी जाति को ना लाभ होता है और ना हानि, उसे सहभोजिता कहते हैं। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। याद कीजिए दोस्तों, याद करना मत भूलिए, क्वेश्चन को याद कीजिए दोस्तों। क्वेश्चन नंबर सिक्स कहता है, हरित क्रांति से आप क्या समझते हैं? तो दोस्तों इसका शॉर्ट आंसर मैं लिखा हूँ दोस्तों, फसल के उत्पादकता में होने वाली वृद्धि को हरित क्रांति कहा जाता है। ठीक है, फसलों की उत्पादकता में होने वाली वृद्धि को हरित क्रांति कहा जाता है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। आपका अगला प्रश्न है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर कहता है इस तरह, दो ग्रीन हाउस गैस के नाम बताइए जिससे वैश्विक तापन हो रहा है। ठीक है, तो इसका आंसर है सी ओ टू तथा सी एच फोर। ठीक है, सी ओ टू तथा सी एच फोर, ये ग्रीन हाउस दोस्तों गैस के नाम है तथा इससे वैश्विक तापन हो रहा है अभी। ठीक है, चलिए चलिए क्वेश्चन नंबर दोस्तों आठ नंबर का आता है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर आठ है, जैव विविधता के बारे में आप क्या जानते हैं? यानी दोस्तों जैव विविधता, जैव विविधता, जैव विविधता से आप क्या समझते हैं? तो इसका आंसर देखिए, जीव जंतु पेड़ पौधे में जो भिन्नता पाई जाती है उसे जैव विविधता कहते हैं। ठीक है, जीव जंतु पेड़ पौधे में जो भिन्नता पाई जाती है उसे जैव विविधता कहते हैं। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं।
चलिए अगला प्रश्न आपका कहता है दोस्तों, अगला प्रश्न है दोस्तों, डीएनए एवं आरएनए के बीच दो प्रमुख अंतर बताइए, ठीक है। डीएनए एवं आरएनए के बीच दो अंतर बताना है दोस्तों, तो आंसर लिखिएगा डीएनए एवं आरएनए के बीच दो प्रमुख अंतर निम्नलिखित है। पहला दोस्तों हम डीएनए का देखते हैं, तो हम डीएनए का देखते हैं दोस्तों, डीएनए का देख लेते हैं। डीएनए का पहला है दोस्तों, यह द्विभुजित संरचना होता है। क्या दोस्तों लिखिएगा, यह द्विभुजित संरचना नहीं दोस्तों, यह द्विभुजीय संरचना होता है, ठीक है, यह द्विभुजीय संरचना होता है। दूसरा लिखिएगा, इसमें डीऑक्सीराइबोसोम शर्करा पाया जाता है, ठीक है। पहला लिखिएगा यह द्विभुजीय संरचना होता है, दूसरा लिखिएगा इसमें डीऑक्सीराइबोसोम शर्करा पाया जाता है। तो आरएनए के भी देख लेते हैं दोस्तों, आरएनए के देख लेते हैं। आरएनए का कहता है दोस्तों, आरएनए का यह एक भुजिया संरचना होता है, यह एक भुजिया संरचना होता है। दूसरा है इसमें राइबोसोम शर्करा पाया जाता है, इसमें राइबोसोम शर्करा पाया जाता है, ठीक है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ दोस्तों आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अगर नए चैनल पर आए हैं दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों आप फिर मिलते हैं अगली वीडियो में दोस्तों। दोस्तों मैं 2011 सेट बता चुका हूं, ठीक है दोस्तों। 2012 का दोस्तों मैं जल्द ही वीडियो लाऊंगा सब्जेक्टिव, ठीक है। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।